1937 में 1935 के एक्ट में एक प्रावधान किया गया था कि प्रांतों को स्वायत्तता दे दी जाएगी, ऑटोनॉमी, और प्रांतों में चुनाव करा दिए जाएंगे। तो प्रांतों में चुनाव करा दिए गए। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर PLUTUS IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। मित्रों, दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूँ जिसके बारे में जितने व्यू और राय दिए जाएं वो सब जो है इतिहास के पन्नों पर कहीं ना कहीं लिख दिए जाते हैं। लेकिन इतिहास की हमेशा ये खूबसूरती रही है कि इतिहास में किसी भी लाइन को अंतिम वाक्य नहीं माना गया है। इतिहास जिसे मदर ऑफ ऑल सब्जेक्ट के रूप में भी कहीं ना कहीं जाना जाता है, तो इस टॉपिक को आगे बढ़ाने से पहले बस मैं आपके सामने ये दो तीन बातें कहना चाहूँगा कि कोई भी पर्सपेक्टिव अपने आप में अंतिम नहीं होता है। कोई भी इतिहासकार लेखन करते समय ये सोच के वो लिखता है कि जो उसने तथ्य और जो आंकड़े किसी भी आधार पर, यानी कोई भी प्रूफ या अन्य सारी बातों के आधार पर जो इतिहास लेखन का कार्य किया है वह उसका सबसे सटीक और सही आकलन है। और यही कारण है, इतिहास की ये खूबसूरती है कि इतिहास में किसी भी मत को अंतिम मत नहीं माना जाता है। यहाँ पर बस मैं यही आपसे कहना चाह रहा था कि कई प्रकार के इतिहासकार, यानी कि साबल्टन इतिहासकार, राष्ट्रवादी इतिहासकार, ठीक इसी प्रकार मार्क्सवादी इतिहासकार, सबकी अपनी अपनी कहीं ना कहीं विचारधारा होती है और सभी अपने अपने दृष्टिकोण से इतिहास को लिखने का प्रयास करते हैं। तो यही एक बात मैं इस टॉपिक को शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहता था कि इतिहास में लिखी हुई कोई भी बात अंतिम सत्य या अंतिम निष्कर्ष के रूप में नहीं मानी जाती है। यही इस विषय की सबसे बड़ी खूबसूरती है। चलिए हम लोग टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज आपके सामने ये एक जो टॉपिक लिखा हुआ है, भारत का विभाजन आखिरकार कौन-कौन से उसके पीछे महत्वपूर्ण कारण माने गए हैं। यानी भारत के विभाजन की त्रासदी तो इतिहास के साथ घटित परिस्थितियों का परिणाम था, लेकिन बहुत सारे सार्थक और बहुत सारे ऐसे विचार जो इतिहास के पन्नों में कहीं ना कहीं एक प्रकार से बार-बार सामने आ जाते हैं, कुछ छुपे हुए बिंदु बार-बार सामने आ जाते हैं, कुछ ऐसी बातें जो कहीं ना कहीं इतिहास की लिखी हुई बातों को एक प्रकार से बार-बार प्रभावित करती हैं।
और उन्हीं विषयों में से संबंधित ये एक विषय है जिसमें जितनी सारी बातें कही जाएं या जितने सारे मत रखे जाएं, फिर भी अंतिम मत जो है वो कोई ना कोई जो है कहीं ना कहीं एक प्रकार से एक निष्कर्ष तक जो है पहुंचना बड़ा ही मुश्किल कार्य साबित हो जाता है। यहां मैं आपसे जो बात कहना चाह रहा था, ये टॉपिक जो है इसकी शुरुआत कैसे की जाए और इस मुद्दे को, इस मुद्दे के साथ जस्टिस या न्याय कैसे किया जाए और किसी एक अंतिम निष्कर्ष पर कैसे पहुंचा जाए। तो टॉपिक को बताने से पहले बस मैं आपके सामने कुछ बातें और कुछ घटनाएं रखने का प्रयास करूंगा, लेकिन अंतिम फैसला आपका होगा। लास्ट में गेंद आपके पाले पे होगी, निष्कर्ष जो है वो आपको निकालना है। यही मैं आपसे कुछ बातें इस टॉपिक को शुरू करने से पहले बताना चाहता था। कुछ महत्वपूर्ण बातें, कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं मैं आपके सामने रखने का प्रयास करूंगा, लेकिन अंतिम निष्कर्ष जो है वो, अंतिम जो न्याय है वो किसी भी प्रकार से उसका फैसला आप करने का प्रयास करना। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। आखिरकार इस मुद्दे में ऐसी कौन सी महत्वपूर्ण बातें छुपी हुई हैं? तो यदि हम लोग प्राचीन भारत की बात करें, यानी सभ्यता का जब विकास हुआ सिंधु घाटी सभ्यता के बाद से, तो ऋग्वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल और जिसे हम लोग वैदिक काल के रूप में जानते हैं, धीरे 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 और महाजनपद, छोटे छोटे जो है जनपदों का उदय हुआ। उसके बाद महाजनपद काल आया, फिर उसमें एक मगध साम्राज्य का उदय हुआ और उसमें भी एक महान शासक हुए चंद्रगुप्त मौर्य, और उस मौर्य साम्राज्य में एक और महान शासक हुए सम्राट अशोक। ये सारी जो है इतिहास की गति आगे बढ़ती गई। उसके बाद एक और महान डायनेस्टी हुई जिसे गुप्त साम्राज्य के रूप में जाना जाता है, और हर्षवर्धन जो हैं वो कहीं ना कहीं एक प्रकार से अंतिम महत्वपूर्ण शासक के रूप में जाने जाते हैं। हालांकि उनके जो है समय और भी भारत में, यानी दक्षिण भारत और अन्य जो है पश्चिम पूर्वी भारत में और भी शासक थे, लेकिन जो है उत्तर भारत की बात करें तो हर्षवर्धन को भी जो है एक महत्वपूर्ण शासक के रूप में माना जाता है। उसके बाद फिर इतिहास में कुछ परिवर्तन देखे गए, यानी कि एक प्रकार से पूर्व मध्यकाल और मध्यकाल का युग जो है वो प्रारंभ होता है, और फिर भारत में एक बार फिर जो है, यानी भारत में पहले जो कुछ आक्रमण हुए थे विदेशियों के, यानी इंडो इंडो यूनानी शक पल्लव कुषाण, उसके बाद एक बार फिर भारत में जो है इन्वेजन यानी बाहरी आक्रमण देखा गया, और वो आक्रमण था एक नया आक्रमण मुस्लिम मुसलमानों का। 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा पहली बार सिंध के राजा दाहिर को पराजित किया जाता है। इसे एक पहला आक्रमण के रूप में एक लाइन जो है खींची जाती है।
उसके बाद जो है धीरे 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 यानी कि महमूद गजनवी, मोहम्मद गौरी और उसके बाद सल्तनत काल की स्थापना होती है। सल्तनत काल की स्थापना के बाद सल्तनत काल जो है वो धीरे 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 बहुत सारे यानी तुगलक वंश, खिलजी वंश, सैयद वंश, लोधी वंश, तमाम जो है शासकों ने शासन किया और फिर पानीपत का युद्ध होता है जिसमें बाबर के द्वारा इब्राहिम लोधी को पराजित कर दिया जाता है। उसके बाद मुगल काल आता है और मुगल काल के साथ साथ जो है जहांगीर के शासनकाल में एक बार फिर कैप्टन हॉकिंस जो है वो कहीं ना कहीं जहांगीर के दरबार में पहुंचते हैं। जहांगीर के दरबार में पहुंचने के बाद वो कुछ फरमान प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। सूरत जो है 1611, 1613, मछलीपट्टनम, यानी यहाँ पर कुछ अपनी फैक्ट्री और कुछ व्यापार करने के लिए कुछ जो है अनुमति प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। धीरे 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 अंग्रेजों ने इस बात को देखा कि अन्य यूरोपीय शक्तियां भी भारत में व्यापार कर रही हैं, लेकिन यहाँ के कुछ राजा आपस में एक प्रकार से युद्ध करते रहते हैं। तो एक डूप्ले महोदय थे, वो भारतीय राजाओं के मामले में हस्तक्षेप करने का प्रयास उन्होंने पहली बार किया। यानी डूप्ले की जो नीति थी उसे आगे जाके एक प्रकार से उस प्रकार की संधि या उस प्रकार की नीति को कहा गया कि भारतीय भारतीय राजाओं के मामले में हस्तक्षेप करना और फिर वहां पर अपने राजनीतिक हित, राजनीतिक स्वार्थ जो है उनको साधने की कोशिश करना। डूप्ले के द्वारा जो है पहली बार इस प्रकार की जो है नीति उसको आगे बढ़ाया गया। धीरे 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 अंग्रेज जो हैं वो अन्य यूरोपीय शक्तियों पर हावी हुए, यानी कि पुर्तगाली, डच, फ्रांसीसी, डेनिश इत्यादि जो हैं वो सब अंग्रेजों के सामने परास्त हुए। और फिर प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध और उसके बाद एक निर्णायक जो है दीवानी और राजस्व संबंधी अधिकार मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय से अंग्रेजों को प्राप्त हो जाते हैं। उसके बाद फिर जो है वो अंग्रेजों का एक प्रकार से युग था। तो यहाँ तक जो अभी मैंने आपसे बातें करने का प्रयास किया, यानी कि प्राचीन काल से लेकर पूर्व मध्यकाल और मध्यकाल, इसमें कहीं पर भी इस प्रकार की बात नहीं देखी गई कि ये कहा गया कि दो राष्ट्र का कोई सिद्धांत होना चाहिए या फिर ये कोई दो समुदाय हैं जो आपस में एक साथ नहीं रह सकते हैं। यानी कि कुछ विचारधाराएं थीं, जैसे यदि बात की जाए तो दारुल उल उलूम, मदरसा ऑफ मदरसा, जिसे हम कहते हैं देवबंद, तो देवबंदी आंदोलन, उसमें भी जो है उनके अपने विचार थे कि जो है एक प्रकार से इस्लामिक व्यवस्था को शुद्ध रूप से लागू करना है। लेकिन कहीं ये वाली बातें नहीं थी जैसे कहा जा सकता है कि दो राष्ट्र से संबंधित या कुछ इससे संबंधित बातें। यदि अहमदिया जो है <clears throat> आंदोलन को भी ले लिया जाए तो उसमें भी वो अपनी कुछ बातें रखना चाहते थे। हालांकि बाद में पाकिस्तान तो उन्हें गैर जो है मुस्लिम के रूप में भी जो है दर्जा, यानी वो जो है उनको भी कहीं ना कहीं पूरी तरीके से स्वीकार नहीं कर पाए।
अहमदिया <clears throat> आंदोलन की बात करें, इससे पहले और कुछ और बातें करते हैं, जैसे सूफी परंपरा में बहुत सारे सिलसिले हुए, कादरिया सिलसिला, चिश्ती सिलसिला, सोहरावर्दी, तमाम प्रकार के सिलसिले हुए। उसमें भी कुछ कट्टर थे और कुछ जो है सामान्य थे, लेकिन इस प्रकार की जो है बातें सामान्य रूप से देखने को नहीं मिली। लेकिन यदि इन पूरे को एक नटशेल में देखा जाए, यानी अली यानी जो है देवबंद आंदोलन को देखा जाए, अहमदिया आंदोलन को देखा जाए, नदवा उल नदवा उल ये इसकी स्थापना तो कानपुर में हुई थी, लेकिन बाद में जो है लखनऊ में जो है ये भी जो है अंग्रेजी शिक्षा के लिए कहीं ना कहीं प्रयास करना चाह रहे थे। ठीक इसी प्रकार ये जो कुछ मुस्लिम महत्वपूर्ण संस्थाएं स्थापित हुई, तो यहां से कोई इस प्रकार की बातें जो है सामने नहीं दिखाई दी। यानी जो जनमानस की एक प्रकार से हिंदू मुस्लिम या अन्य सभी प्रकार के लोग जब साथ में रहते थे तो इस प्रकार का कोई जो है वैमनस्य या इस प्रकार का कोई विभाजनकारी जो है वो कार्य देखने को नहीं मिला। इस बात का इतिहास गवाह है। यानी मुगल काल में भी और उससे पहले सल्तनत काल में भी वो एक अलग बात थी कि जब सल्तनत काल के कुछ राजा थे वो जब जाते थे कहीं पर आक्रमण करने, जैसे जैसे जो है हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा चले गए या फिर जो है पुरी या उड़ीसा चले गए, तो वहां पर जरूर कुछ ना कुछ कुछ ऐसे महत्वपूर्ण कुछ छोटे मोटे कार्य किए होंगे, या फिर हम औरंगजेब इत्यादि की नीति को ले लें। लेकिन जनमानस में कहीं भय या फिर जनमानस में कहीं साथ में रहने वाली कोई बात पे समस्या नहीं थी। मैं इस मुद्दे पे आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं। यानी वो जो एक प्रकार से जो पूर्व मध्यकाल के बाद मध्यकाल का जो युग चालू होता है, यानी मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद मोहम्मद बिन कासिम के बाद मोहम्मद गौरी के बाद से जो सल्तनत काल से लेकर कुतुबुद्दीन ऐबक से लेकर और अंग्रेजों के आगमन तक, यहां पर ये जो समुदाय थे कई प्रकार के, ये साथ साथ रहते थे। इवन मुगल काल में तो जो है एक प्रकार से जिसे कहते हैं गंगा जमनी तहजीब, यानी अमीर खुसरो हैं, कई प्रकार के जो है एक मिर्जा जो है गालिब हैं, कई प्रकार के जो है एक प्रकार से जो है बहुत बड़े बड़े जो है लेखक, शायर इत्यादि, जिन्होंने उर्दू और हिंदी की जुबान को एक नया रंग दिया, एक नई पहचान देने का प्रयास किया। और ये बात तो कहीं ना कहीं भारत के समाज में नहीं थी कि जो है इस प्रकार से ये दो समुदाय एक साथ नहीं रह सकते या इनके बीच में कोई मतभेद है। यानी मैं आपके सामने ये विचारधारा भी रखने का प्रयास कर रहा हूं, चाहे हम चिश्ती और जो सूफी आंदोलन से जो अनेक परंपराएं सामने निकली, चाहे वो चिश्ती परंपरा हो, चाहे वो सोहरावर्दी परंपरा हो, चाहे वो कादरिया हो, चाहे वो नक्शबंदिया हो, और फिर अनेक प्रकार के जो जिसे हम कह सकते हैं फिरके सेक्ट्स या जिसे हम कह सकते हैं अनेक प्रकार की जो विचारधाराएं आगे बढ़ी, जिसमें जो है देवबंद आंदोलन की बात कर सकते हैं, जिसमें अहमदिया आंदोलन की बात कर सकते हैं, जिसमें लखनऊ के नदवा जो है इनकी बात कर सकते हैं, और अलीगढ़ आंदोलन उसको अभी मैं मैंने बचा के, यानी उसके लिए अभी मैं उसके बारे में चर्चा करूंगा। अलीगढ़ आंदोलन की भी हम लोग बाद में बात करेंगे, यानी इनकी बात कर सकते हैं। तो यहाँ पर तो कभी इस प्रकार की बात नहीं सामने आई कि ये जो दोनों एक प्रकार से पंथ को मानने वाले या पूर्ण दोनों जो है दो धर्म को मानने वाले जो लोग हैं वो एक साथ नहीं रह सकते। ये कहीं ना कहीं इनकी विचारधाराएं अलग हैं। इन ये हम देखते आ रहे थे पिछले कई सौ सालों से, यानी 712 ईस्वी के बाद से। और जैसा मैंने कहा, जवान ए हिंदू जवान ए उर्दू और गंगा जमनी तहजीब, ये सब तो कहीं ना कहीं मुगल काल में इसका एक चरम विकास देखने को मिला, स्थापत्य कला का चरम विकास देखने को मिला, उर्दू शायरी का चरम विकास देखने को मिला मिर्जा गालिब जो है उनके समय में, और जो अंतिम मुगल बादशाह से जो है बहादुर शाह जफर, उनके द्वारा भी जो है कई प्रकार की ऐसे महत्वपूर्ण कार्य किए गए जो कहीं ना कहीं इस तहजीब को आगे बढ़ाने का प्रयास किया। तो यहाँ तक तो कोई समस्या थी ही नहीं, यहाँ तक तो इस प्रकार के कोई विभाजनकारी बीज जो है उनका प्रस्फुटन तो देखने को मिलता ही नहीं है। तो आखिरकार फिर ये यहां तक पहुंचे कैसे? तो इसके पीछे जो इतिहास में कुछ बातें लिखी गई या कुछ बातें कही गई, तो बताया गया कि एक <clears throat> जो है बौद्धिक वर्ग के एक व्यक्ति थे जिनका नाम था सर सैयद अहमद खान। सर सैयद अहमद खान जो थे उनके द्वारा अलीगढ़ मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल जो है इसकी स्थापना की गई। आगे जाके वही जो है अलीगढ़ जो है एएमयू विश्वविद्यालय के रूप में जो है उसे पहचाना गया। तो 1875 और उन्हीं के ही यानी शिबली नोमानी और अना और अनेक प्रकार के जो नेता हैं उनके ही जो है प्रयासों से, यानी उनके ही जो है इस जो उन्होंने एक विचारधारा दी साइंटिफिक सोसाइटी के रूप में कि किस प्रकार से मुसलमानों को अंग्रेजों के विरोध ने, यानी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद एक बहुत बड़ा परिवर्तन देखने को मिला। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले कहीं ना कहीं ये दोनों एक दूसरे को अपने दुश्मन की तरह देखते थे, अंग्रेज और मुस्लिम। लेकिन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद कुछ बौद्धिक मुस्लिम नेता आए जिन्होंने इस थ्योरी को फिर से एक बार बदलने का प्रयास किया। उन्होंने कहा कि हमें राजभक्त बनना है। उन्होंने कहा कि हमें कहीं ना कहीं अंग्रेजों का जो है एक प्रकार से सहयोगी जो है बनना है और अंग्रेजी शिक्षा की ओर आगे बढ़ना है। यही विचार तो रखे थे, इसमें जो है ये सामान्य तरीके से ये बातें रखी गई थी। इसमें भी कहीं ना कहीं इस प्रकार की बात जो है दिखाई नहीं देती है कि कोई विभाजनकारी जो है तत्व सामने आए। लेकिन कुछ विचारकों ने कहा कि जो बौद्धिक विचार एक प्रकार से दो राष्ट्र सिद्धांत का एक बौद्धिक विचार, एक बौद्धिक विचार की जो नींव रखने वाले व्यक्ति थे, वो कहीं ना कहीं अस्पष्ट शब्दों में, अस्पष्ट शब्दों में वो सर सैयद अहमद जो है इनको ही कहीं ना कहीं कुछ जो है लोग मानते हैं और कुछ लोग इनको नहीं मानते हैं।
बनारस में भी कुछ बातें कही गई, इसका हवाला दिया जाता है, लेकिन फिर भी वो पेट्रियाटिक एक प्रकार से जो मूल मुद्दा था वो था अंग्रेजी शिक्षा को आगे बढ़ाना और उसी के रूप में एक अपनी पहचान के रूप में आगे बढ़ना। अब ये कुछ बातें हैं वो इतिहास में लाने का प्रयोग किया जा रहा है, यानी इतिहास में इन बातों को शामिल करने का प्रयास किया जा रहा है कि एक प्रकार से प्रतिक्रिया स्वरूप जो है वो मुस्लिम समुदाय अपनी कुछ मांगों को रखना चाहते हैं, यानी हमारी पहचान क्या होगी और इसके साथ साथ हमारा जो है अस्तित्व क्या होगा, और फिर भय जो है वो दिखाया जाएगा। तो मैं आपके सामने सिर्फ यही एक जो है स्पष्ट रूप से एक पर्दे को हटाना चाहता हूं कि ये जो बातें जो इतिहास में कुछ शामिल की गई हैं, इनको इन बातों से अभी हमें थोड़ा सा जो है एक प्रकार से अलग रख के जो है अपनी बात को आगे बढ़ाना है। यानी ये विचारधाराएं निश्चित रूप से जो है इतिहास के पन्नों में रखी गई है कि भाई इस प्रकार से जो है सामने बातें आई कि भाई उनके मन में भय पैदा हुआ, उनकी अपनी पहचान, अपनी सांस्कृतिक पहचान, ये सारे मुद्दे कहीं ना कहीं सामने आए। ये बातें जो है कहीं ना कहीं जबरदस्ती या जिसको हम कह सकते हैं कि अनावश्यक रूप से उस, उस जो है इतिहास के बीच में शामिल करने का प्रयास किया गया, शायद जहां इसकी आवश्यकता नहीं थी। तो मैं इस पार्ट पे आऊंगा, लेकिन इसके साथ साथ मुझे एक और पक्ष को लेना है। वो पक्ष था ये कि इसी समय यानी 1875 के ही समय कुछ महत्वपूर्ण सामाजिक सुधार आंदोलन होते हैं, उसमें ही आर्य समाज का नाम सामने आता है। और आर्य समाज से पहले यदि बात करें तो राजा राम मोहन राय, ठीक इसी प्रकार ज्योतिबा फूले, सावित्रीबाई फूले और अनेक प्रकार के जो सामाजिक सुधारक जो हैं वो सामने आते हैं और धीरे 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 भारत में एक प्रकार से जो सामाजिक चेतना है वो आगे बढ़ती है सामाजिक सुधार के रूप में। अनेक प्रकार के नेता सामने आते हैं, जिसमें स्वामी दयानंद सरस्वती का नाम प्रमुख रूप से जो है सामने आता है, आर्य समाज 1875, और फिर जो है उसके बाद गुरुकुल कांगड़ी और अनेक प्रकार के स्वामी श्रद्धानंद, अनेक प्रकार के जो है कुछ लोगों का नाम सामने आता है। तो देखिए अब एक विचारधारा जो है अब फिर जो है इस इतिहास के पन्नों पे लाने का प्रयास किया जा रहा है। विचारधारा क्या है कि जब ये जो विचारधाराएं या ये सामाजिक सुधार आंदोलन में ये जो आर्य समाज और इस प्रकार की जो कुछ संस्थाएं थी, उन्होंने ये बातें जब कही कि भारत भारतीयों का है, जब उन्होंने ये बात कही शुद्धिकरण, तो इसकी प्रतिक्रिया के रूप में ये बातें आगे बढ़ी, जिसमें अलीगढ़ आंदोलन के रूप में बातों को सामने लाने का प्रयास किया गया। तो ये बात मैं आपके सामने कहना चाह रहा था। इसको सूडो, इसको छद्म जो है शब्द यहां पर इस्तेमाल किया जाता है कि ये पूर्णतः सत्य नहीं था। ये बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं।
दूसरी बात, धीरे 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 कांग्रेस की स्थापना के बाद जो राष्ट्रीय आंदोलन आगे बढ़ा, तो आगे बढ़ने के साथ साथ एक बार फिर बंगाल जो है वो राष्ट्रवाद का केंद्र बनकर सामने आता है। बंगाल राष्ट्रवाद का केंद्र जो है बनकर सामने आता है तो लॉर्ड कर्जन बंगाल का विभाजन कर देते हैं। जब लॉर्ड कर्जन बंगाल का विभाजन कर देते हैं तो वहां से स्वदेशी आंदोलन और एक बार फिर जो है क्रिया के सामने प्रतिक्रिया जो है और बड़े रूप में सामने आती है। परिणाम स्वरूप क्या होता है, बंगाल में अमार सुमार बंगला बंग, जो है बंगाल में जो है पूरे बंगाल में जो है ये नारे गूंजने लगते हैं। और इसी का ही परिणाम था कि अब अंग्रेजों को फिर से अपनी नीतियों पर सोचने के लिए क्या होना पड़ा, एक बार फिर से विवश होना पड़ा। तो शिमला में कुछ बुद्धिजीवी जो है उदार मुस्लिम वर्ग के लोगों को बुलाया जाता है लॉर्ड मिंटो के द्वारा। और फिर उसी के बाद जो है एक यानी यही जो कहा जाता है यानी अलीगढ़ विचारधारा और साइंटिफिक सोसाइटी के बाद यही जो है आगे इसके अलावा ढाका के नवाब जो है सलीमुल्लाह खान, आगा खान, ये तमाम जो है बौद्धिक वर्ग के जो लोग आकर कुछ अपने हितों की मांग रखने का प्रयास करते हैं। और पहली बार जो है वो 1909 के मार्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट में मुसलमानों के लिए सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली जो है वो सामने आती है। अब ये जो बात है, इस बात को इतिहास में सबसे ज्यादा एम्फेसाइज करने की जरूरत थी। यानी कि महात्मा गांधी ने तो इस बात को खुद स्वीकार किया है कि भारत के विभाजन की शुरुआत कहीं ना कहीं इस अधिनियम यहां से मानी जाती है। और लॉर्ड मिंटो तो खुद ये बात कहने का प्रयास करते हैं कि कहीं ना कहीं इस अधिनियम के माध्यम से हम ड्रैगन टीथ, नाग के दांत बोने का प्रयास कर रहे हैं, अर्थात भारत के समाज में, भारत के जनमानस में जहर फैलाने का काम कर रहे हैं, हिंदू मुस्लिम एकता को तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको थोड़ा इसके और पहले ले जाने का प्रयास करूंगा। दरअसल मूल मुद्दा यहां पर नहीं था, मूल मुद्दा कुछ और था। मूल मुद्दा था अंग्रेजों के द्वारा जब पहली जनगणना कराई गई, यानी लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में पहली जनगणना हुई लेकिन वो नियमित नहीं हो पाई थी, और लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में यानी 1881 में पहली जो है नियमित जनगणना यहां से स्टार्ट होती है। तो उसमें अंग्रेजों ने जनसंख्या के पहली बार आंकड़े प्रस्तुत किए और बहुत सारे ऐसे वर्ग जो केवल कार्य करने वाले थे, यानी कार्य करने वाले बहुत सारे वर्ग हो सकते हैं, यानी कोई कहा जाए तो कोई जो है लकड़ी का कार्य कर रहा है, कोई लोहे से संबंधित कार्य कर रहा है, कोई रस्सी से संबंधित कार्य कर रहा है, कोई अन्य से संबंधित। तो अंग्रेजों ने उन्हें जातियों के रूप में क्या कर दिया, निरूपित कर दिया। पहला सामाजिक जो है वो सोशल इंजीनियरिंग यानी सामाजिक जातियों के रूप में जो पहला एक बड़ा प्रयोग था वो यहां से माना जाता है।
उसके बाद बाद में बहुत सारे लोगों को लगा कि हमारी जनसंख्या इतनी है, अब यदि हमारी जनसंख्या इतनी है तो इसका मतलब क्या है, हम जो है कभी पूर्ण रूप से सत्ता में नहीं आ पाएंगे। और अन्य लोगों को भी यही चीजें दिखाकर धीरे-धीरे अब डराने का प्रयास किया गया। तो आपसे मैं जो बात कहना चाह रहा हूं कि 1909 का जो मार्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट था वो इसकी पहली शुरुआत थी, इसकी एक प्रकार से फर्स्ट स्टेप था इन सब चीजों का। और उसके बाद एक अधिनियम आता है, यानी बीच में बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन उसके बाद एक अधिनियम आता है जिसका नाम था मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म एक्ट। उसमें पहली बार अब यह बात भी कही जाने लगी कि भाई मुसलमानों के साथ-साथ सिखों को भी, एंग्लो इंडियंस को भी, इनको भी जो है इस पृथक निर्वाचक मंडल के तहत कहीं ना कहीं चीजें यानी आरक्षण दिया जाना चाहिए। अब आप इस क्रोनोलॉजी को जरा घटनाओं को कुछ जोड़ के देखने का प्रयास करना, यानी 1909 का मार्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट, उसके बाद 1919 का, 1919 का मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म एक्ट, उसके बाद 1935 भारत शासन अधिनियम जिसमें दलित वर्ग, मजदूर वर्ग, इनके लिए भी आरक्षण की मांग की बात कही जाने लगी। तो ये तीनों जो बातें हैं वो क्या कहने का प्रयास कर रही हैं, इन तीनों एक्ट की बातें क्या कहने का प्रयास कर रही हैं। और उससे पहले इनमें दो बातें और जोड़ देते हैं, यानी इससे पहले 1935 के जो भारत शासन अधिनियम था इसमें दो बातें और जोड़ देते हैं, यानी जो गोलमेज सम्मेलन हुए थे, जो तीनों गोलमेज सम्मेलन हुए थे उसमें यही तो बात कही गई थी कि किस प्रकार से जो अल्पसंख्यक समुदाय है उनका प्रतिनिधित्व कैसे दिया जाए। तो मुस्लिम लीग अपनी मांग पे अड़ी थी और अन्य वर्ग भी जो है अपना जो है एक प्रकार से आरक्षण और प्रतिनिधित्व की मांग कर रहे थे। तो गोलमेज सम्मेलन के असफल होने के पीछे मूल कारण तो यही था। और उसी गोलमेज सम्मेलन में जो है एक बार फिर जो है चौधरी रहमत अली खान, यानी इसी गोलमेज सम्मेलन में यही मुद्दा उठाया गया पाकिस्तान के निर्माण का, जिस पे अभी हम लोग थोड़ी देर बाद आएंगे, बाद आएंगे। लेकिन गोलमेज सम्मेलन हुआ, उसके बाद महात्मा गांधी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच में पूना पैक्ट होता है और उसमें वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर से कहते हैं महात्मा गांधी कि आप दलितों का जो आरक्षण मांग रहे हो वो आरक्षण दुगने से ज्यादा आपको दिया जाएगा, लेकिन सामान्य निर्वाचन प्रणाली के तहत। क्योंकि महात्मा गांधी जो है वो अंग्रेजों की इस मंशा को जानते थे कि समाज को विभाजित करना जो है वो आसान होता है, समाज को जोड़ना बड़ा कठिन होता है।
कि यहां पर मैं आपके सामने एक दृष्टिकोण रखना चाहता हूं कि जनगणना हुई, उस जनगणना में पहली बार जो आंकड़े सामने आए, कुछ नए वर्गों को जातियां बना दिया गया, और फिर 1909 का जो एक्ट आया उसमें कि अभी तो सिर्फ और सिर्फ केवल मुसलमान थे, फिर धीरे धीरे सिख, एंग्लो इंडियन, दलित, मजदूर, यानी ये सब वर्ग भी कहीं ना कहीं आरक्षण के तहत रखे जाने की मांग कही जाने लगी 1919 और 1935 के अधिनियम में। तो ये जो एक दृष्टिकोण है, ये क्या बताने का प्रयास किया जा रहा है? ये सिर्फ यही बात कहने का प्रयास कर रहा है, फूट डालो और शासन करो। यदि ये लोग एक हो जाएंगे तो कहीं ना कहीं हमारी सत्ता जो है वो कमजोर हो जाएगी। यानी ये बात मैं अंग्रेजों के लिए कह रहा हूं। यदि ये लोग एक हो गए, यदि इन लोगों के बीच में मतभेद नहीं रहा, तो फिर क्या होगा? तो फिर जो है हमें कहीं ना कहीं एक बार फिर जो है सत्ता से जो है बेदखल हो सकते हैं। लेकिन बात यहां पर खत्म नहीं होती है। यहां तक यानी जो अलीगढ़ मूवमेंट था और बनारस में जो कुछ शब्द कहे गए थे सर सैयद अहमद खान के द्वारा, उसका कोई भी विशेष प्रभाव नहीं देखा गया। विशेष प्रभाव देखा जाने लगा 1937 के बाद। और यहां पर भारतीय राजनीति में अब एक नए किरदार की एंट्री होती है, यानी प्रखर रूप से। उनका नाम था मोहम्मद अली जिन्ना। तो क्या थी वो बातें? 1937 में 1935 के एक्ट में एक प्रावधान किया गया था कि प्रांतों को स्वायत्तता दे दी जाएगी, ऑटोनॉमी, और प्रांतों में चुनाव करा दिए जाएंगे। तो प्रांतों में चुनाव करा दिए गए। जब चुनाव कराए गए तो उसमें 11 प्रांतों में से 5 प्रांतों में कांग्रेस की पूर्ण बहुमत की सरकार आई और 3 प्रांतों में कांग्रेस की मिलीजुली सरकार आई। मुस्लिम लीग जो जैसे पूरा भरोसा था और वो मुसलमानों का झंडा लेकर आगे बढ़ रही थी, वो मुस्लिम लीग किसी भी एक प्रांत में पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं बना पाई। ये मुस्लिम लीग के लिए एक धक्का था, ये मुस्लिम लीग के लिए एक सेटबैक था। और मुस्लिम लीग जब यह देखती है कि हम जिनका झंडा लेके आगे बढ़ रहे थे उन्होंने ही हमको वोट नहीं दिया, ये एक टर्निंग पॉइंट माना जाता है इस बिंदु के लिए, भारत की राजनीति में इस बिंदु के लिए। इस बात को आप विशेष रूप से नोटिस करेंगे, ध्यान देंगे कि पहला जो बिंदु सामने आता है, आखिरकार विभाजन के जो बीज हैं, विभाजन के जो कारण हैं, उसका पहला कारण कहां ढूंढा जाए।
तो पहला कारण, ना तो इन दोनों को लड़ाने का प्रयास किया जाए, किसको, कि एक तरफ तो जो है आर्य समाज को खड़ा कर दिया, दूसरी तरफ अलीगढ़ आंदोलन को खड़ा कर दिया, और उसके साथ साथ जो है सर सैयद अहमद खान को, और फिर जो है वही बातें कहने का प्रयास किया कि दो राष्ट्र का सिद्धांत, विचारधारा, इन बातों पे उस समय कोई ध्यान देता ही नहीं था। सर सैयद अहमद खान जो है उनके ऊपर ये चीजें थोपी गई कि भाई वो पहले जो है ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने ये बौद्धिक विचार दिया, उन्होंने तो जो है राजभक्त, उन्होंने तो साइंटिफिक सोसाइटी, उन्होंने तो कुछ ऐसी बातें की, कहीं कहने का प्रयास किया था जिससे मुसलमानों का हित हो सके। और थोड़ी देर पहले मैंने आपसे ये कहने का प्रयास किया था कि भाई सर सैयद अहमद खान के बारे में ऐसा कहा जाता है, लेकिन ये बातें दोनों इतिहास में, जैसे मैंने एक शब्द इस्तेमाल किया था छद्म, स्यूडो, ये दोनों बातें जो है एक दूसरे को क्या करने का प्रयास किया गया ताकि जो अंग्रेज वाला जो पक्ष है वो क्या हो जाए, ढका रहे। तो यहां मैं आप इस बिंदु को मैं आपके सामने उजागर करना चाहता हूं, या इस बिंदु को मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि ये जो बात कही गई थी कि अलीगढ़ आंदोलन, सर सैयद अहमद खान की विचारधारा और क्रिया मर प्रतिक्रिया हुई, यानी एक तरफ तो स्वामी दयानंद सरस्वती कह रहे हैं भारत भारतीयों के लिए है, एक तरफ तो जो बात कही जा रही है कि जो है शुद्धिकरण, और उसकी प्रतिक्रिया में मुस्लिम समाज में भय उत्पन्न हुआ और वो ये सोचता है, वो ये जो है विचार करते हैं मुस्लिम समाज कि जो है भाई हम कहाँ कर हैं, हम कहाँ के हैं, हमारा मूल निवास स्थान कहाँ है, हमारी मातृभूमि क्या है, हम मादरे वतन कहाँ के हैं। ये सारी बातें जो है छद्म रूप से दोनों को आमने सामने लाने के लिए प्रयास किया गया, ताकि क्या हो, जो क्लैश है, जो संघर्ष है, उसमें ये दो पक्षों के बीच में हमारा ध्यान जाए, जबकि वास्तविकता ये नहीं थी। वास्तविकता ये 1940 तक नहीं थी। इसका मैं आपको एक सबूत देता हूं। 1940 में जब मुस्लिम लीग का लाहौर अधिवेशन हुआ था तो उसमें पहली बार पाकिस्तान की मांग का संकल्प रखा गया था और उस संकल्प को भी लोगों ने सीरियस नहीं लिया। ये 1940 की बात है। तो फिर इतिहास में यह बात गढ़ने की कोशिश क्यों की जाती है कि अलीगढ़ आंदोलन, सर सैयद अहमद खान, और फिर उनके सामने किसको ले ला दिया, आर्य समाज, दयानंद सरस्वती, और फिर इन दोनों के बीच में कहीं ना कहीं कुछ ऐसी बातें लाने का प्रयास किया गया जिससे हम विभाजन के कुछ कारण ढूंढ सके। इसी बात को मैं आपके सामने रखना चाहता था। यह है स्यूडो, यह है छद्म बातें जो सत्य नहीं है।
1940 का लाहौर जो अधिवेशन हुआ था मुस्लिम लीग का, उसमें जो महत्वपूर्ण नेता उपस्थित थे, वहां पर जब पाकिस्तान की मांग रखी गई थी उसको भी लोगों ने सीरियस नहीं लिया। यानी वो जो ताना बाना था हिंदू मुस्लिम के बीच में, वो ताना बाना बहुत मजबूती तरीके से आपस में जुड़ा हुआ था, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। तो फिर समस्या आई कहां पर? अब इसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। तो पहला मैंने आपके सामने जो बिंदु रखने का प्रयास किया, पहला बिंदु 1937 का टर्निंग पॉइंट। वो टर्निंग पॉइंट जब मुस्लिम लीग को सेटबैक, धक्का लगा कि हम जिनका झंडा लेके आगे चल रहे हैं उन्होंने हमको ही वोट नहीं दिया और एक भी प्रांत में हमारी सरकार नहीं बनी। यानी पंजाब और बंगाल जो ऐसे प्रांत थे जिनको सबसे ज्यादा उम्मीद थी, वहां पर भी मिली जुली सरकार बनी। कृषक प्रजा पार्टी और यूनियनिस्ट पार्टी जो है इनके सहयोग से जो है सरकार बनी। यहां मैं आपसे जितनी बात कहना चाह रहा था कि 1937 के बाद एक फिर जो है पूरे विश्व में ऐसी घटना घट जाती है जो कहीं ना कहीं एक ट्रंप कार्ड था। ये एक ऐसा कॉइन था जो सीधा मुस्लिम लीग की जेब में जाकर गिरा। और वो कॉइन क्या था? वो कॉइन था second world war. Who coined the? ये एक प्रकार से द्वितीय विश्व युद्ध नहीं होता तो परिस्थितियां शायद कुछ और होती। तो दूसरा बिंदु क्या याद रखेंगे? Second world war. पहला बिंदु 1937, सेकंड बिंदु, दूसरा बिंदु सेकंड वर्ल्ड वार। द्वितीय विश्व युद्ध में अंग्रेजों की स्थिति धीरे धीरे निर्बल होने लगी। द्वितीय विश्व युद्ध में अंग्रेजों ने बिना भारतीयों से पूछे, बिना कांग्रेस से पूछे भारत को द्वितीय विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्र के साथ शामिल कर दिया, जिसके विरोध में कांग्रेस ने अपनी प्रांतीय सरकारों से त्याग पत्र दे दिया। अब उसके विरोध में जब ये जब कांग्रेस ने त्याग पत्र दिया तो लाहौर अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना क्या कहते हैं, यहाँ की कुछ उनके जो भाषण की कुछ पंक्तियां मैं आपके सामने कहना चाह रहा हूं। वो ये कहते हैं, निश्चित रूप से कांग्रेस ने ये बड़ा जो है एक प्रकार से हमें जो है मुक्ति मिल गई, ये कांग्रेस ने अच्छा कार्य किया, लेकिन बाद में जरूर उनको पछताना पड़ेगा। ये उनके भाषण के शब्द हैं 1940 में मोहम्मद अली जिन्ना के। वो भाषण में ये कहते हैं कि एक तरफ तो शैतान है और दूसरे तरफ समुद्र है, हमें ये फैसला करना पड़ेगा करना क्या है। मोहम्मद अली जिन्ना के ये भाषण के कुछ शब्द हैं। मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो 1940 के भाषण में एक प्रकार से अपनी स्थिति को स्पष्ट करने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन कोई भी यानी भारतीय यानी किसी भी भारतीय को जो है उत्तर से दक्षिण से लेकर पूरब से पश्चिम तक उस लाहौर अधिवेशन की बातों पर भरोसा नहीं था, इसलिए उसको किसी ने सीरियस वे में लिया ही नहीं, जिसमें पाकिस्तान के निर्माण की बात कही गई।
हालांकि पाकिस्तान शब्द चौधरी रहमत अली के द्वारा दिया गया, ये मैं आपको बता चुका हूं, जिसमें उन्होंने एक संकल्प जो है रखा था। यदि हम लोग बात करें, आ, एक डायग्राम बनाने का प्रयास करते हैं। जैसे मान लीजिए ये भारत है, जैसे मान लीजिए ये भारत है और आज का भारत बना देते हैं, ये पाकिस्तान है। तो चौधरी रहमत अली खान ये कहते हैं, उससे पहले यानी उसी के समय एक और व्यक्ति थे अल्लामा इकबाल, मोहम्मद इकबाल, वो ये कहते हैं मुझे तो उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत के रूप में मुसलमानों की अंतिम परिणति जो है नियत प्रतीत होती है। यानी उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत यानी north, north west frontier agency, ये उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत है। तो चौधरी रहमत अली जो थे वो ये पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत और ये जो कश्मीर है, इसको मिलाकर जो है वो एक पाकिस्तान के रूप में एक संकल्प, एक पत्र जो है वो सामने रखते हैं। 1940 के लाहौर अधिवेशन में भी ये मांग रखी गई, लेकिन इस बात को अभी तक कोई सीरियस मोड से किसी ने लिया ही नहीं था। इसी के साथ साथ कुछ और प्रस्ताव रखे गए, जिसमें एक शब्द था बंगिस्तान और एक शब्द था जो है निजामिस्तान, यानी बंगिस्तान यानी बांग्लादेश, और दूसरा जो है ये निजाम की जो भूमि थी। तो ये जो है 1, 2 और 3, इसकी मांग जो है कहीं ना कहीं ये 1932 के बाद से होने लगी। और लाहौर जो अधिवेशन था उसमें मोहम्मद अली जिन्ना का ये भाषण था कि एक अब किसको शैतान कर रहे हैं कह रहे हैं और किसको समुद्र कह रहे हैं, इस बात को आप कहीं ना कहीं समझने का प्रयास करना। यानी एक तरफ तो शैतान है, दूसरी तरफ समुद्र है, क्या किया जाए। मोहम्मद अली जिन्ना जो है ये बात कहने का प्रयास करते हैं कि जो है यदि देश स्वतंत्र होता है, यदि देश आजाद होता है तो आजादी सबकी होनी चाहिए। ये 1940 के अपने भाषण में कह रहे हैं, यदि देश आजाद होता है तो आजादी सबकी होनी चाहिए। और कांग्रेस जो है के लिए एक शब्द इस्तेमाल करते हैं कि कांग्रेस जो है वो ना कि कांग्रेस जो है इनके लिए। तो यहां पर मैं आपसे बात कहना चाह रहे थे, कहीं ना कहीं कांग्रेस के प्रति जो उनके जो विचार थे वो धीरे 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 कैसे आगे जो है बदले। 1940 के भाषण में ये बातें स्पष्ट रूप से सामने दिखती हैं। लेकिन आपको पता हो, मोहम्मद अली जिन्ना किसी समय हिंदू मुस्लिम एकता के पैरोकार माने जाते थे। एनी बेसेंट जो है उनकी तारीफ में उन्होंने बहुत सारी बातें कही थी। मोहम्मद अली जिन्ना तो ब्रिटेन चले गए थे, मोहम्मद अली जिन्ना को तो ब्रिटेन से बुलाया गया था। मोहम्मद अली जिन्ना तो पूर्णतः एक प्रकार से कहा जाए कि आस्तिकवादी थे ही नहीं, वो तो नास्तिकवादी थे। तो फिर जो है वो दो राष्ट्र का सिद्धांत जो है किस प्रकार से देते हैं, इसको अभी हम लोग और थोड़ा सा आगे चर्चा करेंगे। बस तीसरी मूल बात आपको ये समझनी है, जो लाहौर संकल्प, लाहौर जो अधिवेशन हुआ उसमें पाकिस्तान का प्रस्ताव, पाकिस्तान की जो है बात रखी गई और अपने भाषण में मोहम्मद अली जिन्ना ये दो बात कहते हैं। अब बात, अब फिर क्या समस्या थी, यानी द्वितीय विश्व युद्ध तो चालू हो चुका था 1939 में, और द्वितीय विश्व युद्ध के में बिना भारतीयों से पूछे भारतीयों को शामिल करने के कारण कांग्रेस ने जो है अपनी प्रांतीय सरकारों से इस्तीफा दे दिया, जैसे मुस्लिम लीग ने किसके रूप में, मुक्ति दिवस के रूप में मनाया। और फिर मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने लाहौर भाषण में कहा कि निश्चित रूप से कांग्रेस को बाद में इस रूप में पछतावा भी होगा। और फिर जो है ये लाहौर अधिवेशन भी हो गया जिसको लोगों ने सीरियस नहीं लिया। तो अब जो है कौन सा टर्निंग पॉइंट या कौन सा ऐसा मुद्दा आएगा जो हमें यहां तक ले जाएगा, कहां तक ले जाएगा, यहां तक ले जाएगा, भारत के विभाजन की ओर। तो मूल मुद्दा, मूल बात आपको ये समझनी है कि 1942 में ब्रिटेन, यूएसए के प्रधानमंत्री रूजवेल्ट, इवार और चीन के जो प्रमुख थे वो कहीं ना कहीं चर्चिल के ऊपर दबाव डालते हैं कि भाई भारत का जो है सहयोग प्राप्त करो। तो क्रिप्स मिशन जो है आता है और कुछ महत्वपूर्ण बातें भारत के लिए कही जाती हैं, लेकिन वहां भी ऐसी कोई परिस्थिति नहीं थी जो विभाजनकारी सोच जहां पर दिखाई दे। उसके बाद जो है कुछ और परिस्थितियां बदली, भारत छोड़ो आंदोलन जैसी जो है कुछ आंदोलन, कुछ जो है महत्वपूर्ण भारत में घटनाएं देखी गई। और फिर उसके बाद चक्रवर्ती राजगोपालाचारी फॉर्मूला, लियाकत देसाई समझौता और उसके बाद शिमला जो है वो सम्मेलन, उसमें एक प्रकार से जब मौलाना अबुल कलाम आजाद जो है वो कांग्रेस के प्रतिनिधि बनकर सामने आते हैं, यानी जो शिमला, जो समझौता, शिमला सम्मेलन जो हो रहा था उसमें तो लॉर्ड बेबल जो है <clears throat> वो ये सारा कार्य करने का प्रयास कर रहे थे। तो शिमला सम्मेलन की असफलता को जल विभाजक की संज्ञा दी गई। और यहां पर एक बात जो है कांग्रेस से, कांग्रेस की तरफ से सामने आई, यानी जो मंत्रिमंडल बनेगा उसमें यह तक कह दिया कि जो मुसलमान हैं और जो अन्य यानी कांग्रेस यानी जो गैर मुसलमान, उनके बीच में जो मंत्रिमंडल का जो बंटवारा होगा वो लगभग 50-50 या 60-40 तक पहुंच जाएगा, यानी 7 और 6 तक जो है वो कांग्रेस ने ये कह दिया कि मंत्रिमंडल में इतने सदस्य आपके हो जाएंगे। लियाकत देसाई समझौते में भी इतनी बातें, यानी भूलाभाई देसाई ने लियाकत अली खान से इतनी बातें कह दी थी, लगभग 50-50% की, लेकिन फिर भी मोहम्मद अली जिन्ना ने इसको स्वीकार क्यों नहीं किया? अब आपके सामने मैं ये बात रखता हूं, यदि मोहम्मद अली जिन्ना इस बात को स्वीकार कर लेते कि मंत्रिमंडल में 10 में से 6 यदि कांग्रेस के होंगे तो 4 जो है वो किसके होंगे, मुसलमानों के, या फिर जो है 50-50% भी हम लोग एक प्रकार से मान लेते हैं।
मोहम्मद अली जिन्ना यदि इस बात को मान लेते तो आगे आने वाले समय में, यानी मान लीजिए भारत का विभाजन नहीं होता, तो निश्चित रूप से परिस्थितियां जो है वो इस बात को आप सोच सकते हो, यानी ये जो एक टर्निंग पॉइंट था ये भी एक डिसिसिव फैक्टर जो है साबित हो सकता था। यहां पर जो मैं आपसे बात कहना चाह रहा हूं कि कांग्रेस जो है वो सब बातें स्वीकार कर सकती थी, लेकिन उन्होंने मोहम्मद अली जिन्ना की एक बात को स्वीकार नहीं किया। वो कौन सी बात थी? मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि मुसलमानों का प्रतिनिधित्व करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम लीग के पास होना चाहिए। आप मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को क्यों अपना प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि बनाकर लाए? तब इस बात पर कांग्रेस ने हाथ खड़े कर दिए। कांग्रेस ने कहा यदि जिन्ना साहब आपकी बात यदि मान ली जाए तो हमारे ऊपर ये दाग लग जाएगा, ये तमगा लग जाएगा कि कांग्रेस केवल हिंदुओं की पार्टी बनकर रह गई है, जबकि हम तो सबकी पार्टियां हैं। आपकी सारी बातें स्वीकार हो सकती है, लेकिन ये बात स्वीकार नहीं हो सकती कि मुसलमानों के प्रतिनिधित्व का एकमात्र अधिकार सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम लीग को मिले, क्योंकि कांग्रेस की जो विचारधारा थी उसमें तो सभी जाति, धर्म, पंथ के लोगों को साथ में लेके चलने वाली बात थी। तो यह विचारधारा से कांग्रेस ने समझौता नहीं किया। इसी कारण ये जो शिमला सम्मेलन हुआ था और इसको जल विभाजक की संज्ञा दी गई, यानी अब जो है परिस्थिति कुछ ना कुछ जो है, यानी परिस्थिति जो है अब सुधरने से रही। लेकिन अभी तक भी, अभी तक ऐसी फिर भी कोई इतनी बड़ी समस्या नहीं थी। फिर कहीं ना कहीं कैबिनेट मिशन आता है और कैबिनेट मिशन जो है वो Stafford Cripps, A V Alexander, Lord Pethick Lawrence, Clement Attlee, Britain में सत्ता का परिवर्तन, तमाम सारी बातें होती हैं और कैबिनेट मिशन की सिफारिश के आधार पर संविधान सभा का गठन होता है जून जून जुलाई 1946 को। लेकिन अब ये जो जून 1946 के बाद जून, जुलाई, अगस्त, यहां पर एक बार फिर जो है मुस्लिम लीग को जो आशा थी कि उनके लिए एक पृथक राष्ट्र या एक प्रकार से जो उनकी मांगे हैं वो मानने, उनको जो है माना जाएगा, तो उन्होंने लगा कि जब मेरी मांगे नहीं मानी जा रही हैं तो वो ये कहते हैं कि यदि कोई चीज़ मांग के नहीं मिल रही है तो उसे लड़के प्राप्त करो। कोई चीज़ यदि मांग के प्राप्त नहीं हो पा रही है तो उसे लड़के प्राप्त कर लो। और यहां पर 16 अगस्त 1946 को डायरेक्ट एक्शन डे प्रारंभ होता है और कलकत्ता, यहाँ एक दिन में 4000 लोग जो है वो कहीं ना कहीं इस जो है इस जो है डायरेक्ट एक्शन डे के कारण कहीं ना कहीं प्रभावित होते हैं। तो उसको उसको भी कलकत्ता का एक ग्रेट जो है शब्द के रूप से नाम दिया गया है। अब यहाँ पर परिस्थितियां बिगड़ना चालू होती है और वो जो ये परिस्थितियां जब हाथ से बिगड़ेंगी तो भारत जो है कहीं ना कहीं गृह युद्ध की दिशा की ओर आगे ना बढ़ जाए और फिर जो है चीजें आउट ऑफ कंट्रोल यानी हाथ से इस प्रकार से निकली कि अब जो है वो चीजें संभालने से भी नहीं संभल पाई। तो संविधान सभा, बहिष्कार मुस्लिम लीग, अंतरिम सरकार का गठन, मुस्लिम लीग ने पहले मना कर दिया 2 सितंबर 1946, फिर 26 अक्टूबर 1946 मुस्लिम लीग, आई आई चुंदरकर चुंदरीगर, अब्दुल रब नस्तार, गजेंद्रनाथ जो जोगेंद्रनाथ मंडल, गजांतर अली खान, ये सब जो है इसमें शामिल हुए। तमाम सारी ये सारी बातें हुई, सारी कहानियां जो है आप सबको पता होंगी। और लेकिन मूल रूप से जब माउंटबेटन योजना, 3 जून की योजना, यानी कि जब भारत में परिस्थितियां बिगड़ती जा रही थी, तब क्लीमेंट एटली बड़े परेशान होते हैं। माथे पे चिंता की लकीरें जो हैं वो इस प्रकार से थी कि भारत को किसी भी प्रकार से सत्ता का हस्तांतरण करो और वहां से वापस आओ। यानी कि आर्थिक बोझ, सेकंड वर्ल्ड वार, परिस्थितियां ये हो चुकी थी, अंग्रेज जो है खुद वहां पर जो है नहीं ज़्यादा समय रहना चाह रहे थे। वो तो जून 1948 का समय दिया था, वो उससे पहले ही जो है सब चीज़ें समेट कर वापस इंग्लैंड आ गए। तो क्लीमेंट एटली जो है वो अपने एक शानदार व्यक्ति को बुलाते हैं जिनका नाम है लॉर्ड लुई माउंटबेटन, और उनके कंधों पे हाथ रख के कहते हैं देखो भाई वापस खाली हाथ मत लौटना, भारत जाओ और इस तरीके से जाओ कि सत्ता का पूरा गतिरोध, पूरा सॉल्यूशन जो है निकाल दो। और यही कारण है कि माउंटबेटन गए और माउंटबेटन के ऊपर जितनी जिम्मेदारी थी उन्होंने उसे शायद बखूबी निभाने का प्रयास किया। इसका निर्णय तो आप आगे करना, लेकिन माउंटबेटन को शायद इसी ही कारण सपनों का राजकुमार कहा जाता है। सपनों का राजकुमार यानी कोई भी कठिन परिस्थिति, कोई भी कठिन जो है ऐसी स्थिति, उसको जो है सॉल्व कर दिया। अब सॉल्व सही किया गलत किया इसको हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। तो 3 जून योजना, भारत का विभाजन, लॉर्ड माउंटबेटन, उन्होंने जो है सत्ता का हस्तांतरण, बंटवारा और फिर उसके लिए सीमा आयोग का गठन हुआ जो है रेडक्लिफ की अध्यक्षता में। ये तमाम सारी चीजें होती हैं। सीमा आयोग जो है वो लिफाफा, उस लिफाफे से एक कागज का जो है एक कागज निकला और ये पहले ही कह दिया था कि भाई जब ये कागज जो है उस लिफाफे से निकलेगा उससे पहले जो रेडक्लिफ महोदय हैं उन्हें साकुशल जो है इंग्लैंड वापस भेज दिया जाए, क्योंकि पता था होने होने क्या वाला है। वो सारी बातें कभी डिटेल में और हम लोग चर्चा करेंगे कि बाद में जब उनसे पूछा गया रेडक्लिफ महोदय से कि आप बताइए इसके बारे में, तो वो कहा तो उन्होंने उनकी किताब में लिखा हुआ है उनकी आंखों में आंसू थे।
ये बात 1970, 1970 में जब किसी ने उनसे पूछी थी तब उन्होंने ये बात का जवाब दिया था, यानी कि भाई आपने ये सब चीज़ें की तो आपको क्या जो है इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे। तो कुछ कहा तो नहीं, लेकिन उनकी आंखों में आंसू थे और बहुत सारी चीज़ें जो है उन्होंने कहने का प्रयास किया। मूल मुद्दे को हम लोग यहाँ पर कंक्लूड करना चाहेंगे कि देश का बंटवारा हुआ, देश का विभाजन हुआ, माउंटबेटन योजना, 3 जून योजना और ये जो त्रासदी थी, इस त्रासदी में जब रेडक्लिफ महोदय की जो सीमा आयोग की रिपोर्ट निकली तब लोगों को ये पता नहीं था उस समय कि वो लोगों को ये पता नहीं था कि वो जो है कहाँ पर हैं। अर्थात उस समय कम्युनिकेशन का सिस्टम, संचार व्यवस्था इतनी स्ट्रांग नहीं थी जितनी आज थी। तो जो लोग यहाँ के क्षेत्र पे थे, बॉर्डर या जिसको हम कह सकते हैं ग्रामीण क्षेत्र, उन्हें ये पता ही नहीं था कि वो हिंदुस्तान में है या पाकिस्तान में। इन लोगों को ये पता ही नहीं था कि वो हिंदुस्तान में है या पाकिस्तान में। स्थिति विकराल से विकराल जो है वो होने वाली थी। और कागज की लकीरों पर जब ये लाइन खींच दी गई और ये लाइन जब धरातल पर आई तो बहुत सारे लोगों को तो बाद में पता लगा कि हम जो है वो लाइन के इस साइड हैं। कलकत्ता में तो ये तक जो है घटनाएं कही गई कि एक घर था, उस घर का आंगन जो है इस साइड चला गया और ये वाला जो कमरा है वो पाकिस्तान में चला गया, पूर्वी पाकिस्तान में। ये सारी घटनाएं जो है कहीं ना कहीं इतिहास के पन्नों पर लिखी जा चुकी है। फिल्म भी इस पे बनी है, यानी यहाँ पर वो फिल्म जो बनी थी जो है जिसके बारे में आ, <clears throat> फिल्म शायद बेगम जान नाम था या जो भी था उसका नाम। तो इस प्रकार से जो मैं आपसे बात कहना चाह रहा था कि ये जो घटना यहां तक घटी उसमें मोहम्मद अली जिन्ना जो है एक बात कहते हैं, वो है दो राष्ट्र का सिद्धांत। 1940, 1940 के बाद मोहम्मद अली जिन्ना एक शब्द कहते हैं जिसे कहते हैं दो राष्ट्र का सिद्धांत। वो दो राष्ट्र का सिद्धांत और जो है इसको जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं, हिंदू और मुस्लिम कभी एक राष्ट्र हो ही नहीं सकते। उनकी संस्कृति अलग है, उनका धर्म अलग है, उनके जो है विचार विचार सब चीज़ें उनकी अलग हैं, वो दोनों एक साथ रह ही नहीं सकते हैं। इसीलिए दो निशान, दो झंडे, दो राष्ट्र जो है इसको कहीं ना कहीं बनाया जाए। और पाकिस्तान के इतिहास में जब 1909 का मार्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट पढ़ाया जाता है तो उसको जस्टिफाई इस प्रकार से करने का प्रयास किया जाता है। यानी पाकिस्तान का असली इतिहास 1909 से चालू हो जाता है और वहां से जो है ये मार्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट जो है इसको बड़े ही यानी बहुत ही जो है एक प्रकार से बढ़ चढ़कर पढ़ा, पढ़ाने का प्रयास किया जाता है। समय कम है इसीलिए मैं चीज़ों को थोड़ा सा कंक्लूड करने का प्रयास करूंगा। यानी मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा जो दो राष्ट्र का सिद्धांत दिया गया उसमें उन्होंने ये कहा कि भाई हिंदू और मुस्लिम एक साथ रह ही नहीं सकते, क्योंकि उनके विचार अलग हैं, उनके धर्म अलग हैं, उनकी संस्कृति अलग है, उनका सब कुछ अलग है। तो इस बात का आप जो है उत्तर देने का प्रयास करना, मोहम्मद गौरी के बाद से, सल्तनत काल और मुगल काल के बाद से और अंग्रेजों के आगमन तक ये हिंदू मुस्लिम तो साथ में ही रह रहे थे। उस समय तो कोई ऐसा विचार नहीं था। गंगा जमनी तहजीब भी बीच में आई और 1940 से पहले तक तो ये बात किसी ने नहीं कही। तो ये जो दुराष्ट्र का जो सिद्धांत है इसको थोपा गया या फिर जो है ये वास्तविक रूप में सही था, इसका फैसला आप करना। दूसरा फैसला ये करना कि अंग्रेजों ने बार-बार उस वर्ग को याद दिलाने का प्रयास किया कि आप डरो, आपके अंदर भय पैदा हो, क्योंकि बहुसंख्यक के सामने आप सुरक्षित नहीं रह पाओगे। और जब बाद में ये नारे भी लगने लगे कि भाई यहां पर हमें एक प्रकार से स्वतंत्र, स्वतंत्र जो है आत्मसम्मान का जीवन कभी जीने को नहीं मिलेगा, क्योंकि वो तो बहुसंख्यक हैं और हम अल्पसंख्यक हैं, इसीलिए जो है बांटो और छोड़ो। इस बात पर जब ये विचारधारा आगे बढ़ी तो इस विचारधारा को सबसे ज्यादा जो हवा दी है, सबसे ज्यादा इसको बढ़ाने का प्रयास किया वो 1939 के बाद। जैसे ही 1939 में कांग्रेस ने त्यागपत्र दिया, इसे कहीं ना कहीं एक भूल भी माना जाता है। अब बंगाल में सोहरावर्दी और कृषक प्रजा पार्टी, ठीक इसी प्रकार पंजाब में यूनियनिस्ट पार्टी और ठीक इसी प्रकार सिंध में मुस्लिम लीग, ये सबका जो है प्रभाव धीरे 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 बहुत तेजी से आगे बढ़ने लगा। यानी नाइनटीन फोर्टी, 1946 आते आते वो जो संप्रदायवाद था वो इस क्षेत्र में इन पार्टियों ने बढ़ चढ़कर उसका प्रचार प्रसार किया। इस बात को समझना पड़ेगा, ये है मूल मुद्दा। 1939 के बाद की परिस्थितियां अचानक कैसे बदली, कोई चमत्कार तो हुआ नहीं होगा। यह है कुछ ऐसा कारण जिसे बहुत हद तक सही माना जाता है कि मौका मिला जब अन्य लोगों को, तो उन्होंने वहां पर ये जो संप्रदायवाद है और ये जो विभाजनकारी राजनीति है इसके बीज बड़े अच्छे से बोए 1939 के बाद 1946 के बीच तक। तो ये जो प्रांत थे यानी सिंध, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत, पंजाब, बंगाल, ये बंगाल, ये सारे प्रांत जो है कभी अलग होते नहीं यदि 1939 से लेकर 1946 के बीच में ऐसा लोग इत-, कह-, ऐसा इतिहासकार कहते हैं, कांग्रेस की सरकार बनी रहती प्रांतों में, क्योंकि फिर जो है ये विभाजनकारी संप्रदायवाद की राजनीति इतनी नहीं पनप पाती जितनी कि कांग्रेस के इस्तीफा देने के बाद हुई। तीसरा कारण, नंबर अगला कारण यह भी माना गया कि जब नाइनटीन फोर्टी, 1940 के बाद जब कांग्रेस ने अंग्रेजों का प्रखर विरोध किया और यह कहा कि भाई आपने बिना पूछे सेकंड वर्ल्ड वार में कैसे शामिल कर दिया, और अंग्रेजों की स्थिति निर्बल हो चुकी थी, अगस्त ऑफर भी लाया गया, क्रिप्स मिशन भी लाया गया, लेकिन कांग्रेस जो है वो एक बड़े आंदोलन की ओर आगे बढ़ रही थी, भारत छोड़ो आंदोलन। ये सारी परिस्थिति में अंग्रेजों को भारत में सहयोग प्राप्त करना था, सत्ता को आगे ले जाना था, तो ये कहा जाता है जाने अनजाने में कांग्रेस के लगातार विरोध करने के कारण जाने अनजाने में मुस्लिम लीग और अंग्रेज एक दूसरे के नजदीक आ गए, और कहा भी जाता है मुस्लिम लीग को वीटो पावर तक दे दी गई। यानी अब मोहम्मद अली जिन्ना किसके बराबरी में बैठने लगे? वायसराय, गवर्नर जनरल। और कांग्रेस की बात को यदि खारिज करना है तो अब मेन टूल क्या बन चुका है? मुस्लिम लीग। ये अगला महत्वपूर्ण बिंदु है जो आपको समझना है। जाने अनजाने में कांग्रेस के इन कार्यों के कारण जो मुस्लिम लीग जिसको कभी अंग्रेज जो है अपने पास बिठाने तक से संकोच करते थे, तो वो जाने अनजाने में मुस्लिम लीग और अंग्रेज जो है वो एक दूसरे के क्या आ गए? नजदीक आ गए। नजदीक आ गए यानी कांग्रेस की जो नीतियां थी, कांग्रेस का बढ़ता हुआ जो आंदोलन था, उसमें बार-बार जो है उसका विरोध करना था, वीटो, अन्य तमाम सारी चीजों के बीच में जो है कई बार जो है उन परिस्थितियों को एक प्रकार से रोकना था, तो उसके लिए मुस्लिम लीग को जो है अंग्रेजों ने बहुत सारे अधिकार दिए। यहां से मुस्लिम लीग जो है वो कांग्रेस के बिल्कुल समानांतर बनकर जो है उभर कर सामने आई। ये अगला महत्वपूर्ण बिंदु था, और ये इतना महत्वपूर्ण बिंदु था कि आगे जाकर यानी मोहम्मद अली जिन्ना के साथ गांधी जी मिले, उन्होंने भी बताने, बहुत कुछ समझाने का प्रयास किया, और शिमला जो सम्मेलन हुआ उसके बाद जो है माउंटबेटन योजना, यानी अब वो परिस्थिति हो गई कि मुस्लिम लीग बार्गेनिंग पावर में आ गई। जबकि ऐसा 1940 के यानी 1940, 1941, 42 तक ऐसा दूर दूर तक नहीं था, तो अचानक 4 5 6 साल में ऐसा क्या हो गया? ये था इसका कारण जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया। लगातार कांग्रेस के विरोध के कारण कहीं ना कहीं एक टूल के रूप में अंग्रेजों ने मुस्लिम लीग को इस्तेमाल किया। अगला दूसरा महत्वपूर्ण, अगला बिंदु, महत्वपूर्ण बिंदु, जो जवाहरलाल नेहरू थे वो एक समाजवादी, वैज्ञानिक समाजवादी विचारधारा के थे, तो उनका झुकाव समाजवाद के प्रति तो निश्चित रूप से था। तो ये जो बंगाल और ये पंजाब के जो मुस्लिम जमींदार थे बहुत सारे, हालांकि जमींदार जो है यूपी और बिहार में भी थे, तो यूपी बिहार का भी जो है क्या योगदान था, बहुत सारी बातें हैं, लेकिन चूंकि थोड़ा कंक्लूड जो है वो कम समय में करने की, कम समय में करने का मैं प्रयास कर रहा हूं, तो यहां मैं आपसे जो बात कहना चाह रहा हूं कि यहां बहुत सारे जो मुस्लिम जमींदार थे पंजाब में और बंगाल में, ये मुस्लिम जमींदार जो हैं इनके बीच में ये भय फैला दिया गया कि यदि ये कांग्रेस की सरकार आई तो हमारी जमीनें छीन ली जाएगी, हमारी जमीनें छीन ली जाएगी। तो ये जो यहाँ के जो मुस्लिम जमींदार थे, यहाँ के मुस्लिम जमींदार, इन्होंने आंख बंद करके मुस्लिम लीग को सपोर्ट किया, आंख बंद करके मुस्लिम लीग को सपोर्ट दिया, तो यहां पर मुस्लिम लीग क्या हो गई, ताकतवर हो गई। ये बात 1940 के बाद से इस प्रकार का दुष्प्रचार फैलाने, फैलाया जाने लगा। तो दुष्प्रचार जो है वो उसके पांव कितने बड़े होते हैं आप ये देखिए कि 4-5 साल में पूरी परिस्थितियां बदल गई। वो पार्टी जो बराबरी के रूप में जिसको बिठाया नहीं जाता था, वो पार्टी बार्गेनिंग पावर के रूप में सामने आ गई। और पूरा जनमानस जो एक मास की जो भावना थी वो मुस्लिम लीग ने क्या कर लिया, धीरे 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 उसे अपने पक्ष में। इस बात को शायद कांग्रेस नहीं भांप पाई, हो सकता है कुछ कारण रहे होंगे, लेकिन यहां पर अगला महत्वपूर्ण बिंदु जो आपको समझना है, यानी इस बिंदु को समझने के बाद कि भाई आखिरकार इतनी बड़ी लोकप्रियता नहीं थी, ये तो हमने चुनाव में भी देखा, तो फिर इतना बड़ा मास मूवमेंट कैसे बढ़ा? यह था डर और भय की राजनीति। बार बार वो नारे दिखाना कि जो है आपका धर्म खतरे में है, और फिर विभाजन के फिर जो है यदि अंग्रेज चले गए तो यहां पर सिवाय शोषण के अलावा कुछ नहीं होगा। तो यदि इसी दो राष्ट्र सिद्धांत की एक बार और यदि एक बिंदु और चर्चा की जाए, यदि इसका एक और जो है बात इसके बारे में कही जाए कि चलिए इस ये दो राष्ट्र सिद्धांत को बहुत सारे लोगों ने स्वीकार कर लिया, तो ऐसी स्थिति में जब मोहम्मद अली जिन्ना ये थ्योरी दे रहे हैं कि भाई ये दोनों एक साथ नहीं रह सकते, इन दोनों का धर्म अलग, संस्कृति अलग, तो फिर जब विभाजन के बाद बहुत सारा ऐसा वर्ग था जो पाकिस्तान या बांग्लादेश, पूर्वी पूर्वी पाकिस्तान तो गया ही नहीं, तो इसका मतलब एक बहुत बड़े मुस्लिम वर्ग ने उस दो राष्ट्र थ्योरी को माना ही नहीं। ये क्या था? ये सबूत है, ये जो है इस बात का जवाब है। और जैसा कि मैंने कहा कि इतिहास में दो सूडो पक्ष को सामने लाया गया। शुरुआत में मैंने आपसे कहा, उसके बाद किन चीज को छुपाने का प्रयास किया गया? जो पहली जनगणना हुई। किन चीजों को छुपाने का प्रयास किया गया? 1909 का अधिनियम, 1919 का अधिनियम और 1935 का भारत शासन अधिनियम, जिसमें ना केवल मुसलमान अब और सारे वर्गों को भी आरक्षण दिया जाए। तो ये कौन सी राजनीति हुई चालू? फूट डालो शासन करो। फिर कौन सा दशक आया? 1940 का। दो टर्निंग पॉइंट क्या थे? 1937 का प्रांतों में प्रांतीय विधानसभा चुनाव और 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वार। 1940 के बाद जिसकी हैसियत इतनी बड़ी नहीं थी कि जो बार्गेनिंग पावर कर सके, लेकिन जाने अनजाने में कांग्रेस के लगातार विरोधी रवैये के कारण मुस्लिम लीग को एक प्रकार से टूल के रूप में, एक जो है कांग्रेस के प्रतिरोध के रूप में, एक जो है औजार के रूप में प्रयोग किया गया और बहुत सारी नाजायज मांगों को अंग्रेजों को मानना पड़ा। यही कारण है, अदरवाइज ये तो पिक्चर में थे ही नहीं। अंग्रेजों को बहुत सारी ऐसी मुस्लिम लीग की नाजायज मांगे हैं जो मांगना पड़ा, वो सिर्फ इस कारण ताकि ये कांग्रेस जो है ये अपने आंदोलन को बढ़ चढ़कर आगे ना बढ़ा पाए। इसके लिए दर्शन में भी एक बहुत बड़ा शब्द कहा गया है, लेकिन सामान्य अर्थों में इसको हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि मुस्लिम लीग जो है वो केवल 4-5 साल में इतनी शक्तिशाली कैसे हो गई। तो ये बिंदु जो है हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। और अंतिम महत्वपूर्ण कारण कि आखिरकार फिर इसका जिम्मेदार किसे माना जाए विभाजन का, ये तो सारी चीजें हो गई, लेकिन फिर जो है विभाजन का इसको जिम्मेदार कैसे माना जाए। तो कुछ फिर जो है इतिहासकारों ने ये कहा कि भाई 1947 में सेना किसके पास थी? अंग्रेजों के पास। पुलिस किसके पास थी? अंग्रेजों के पास। कानून व्यवस्था किसके पास थी? अंग्रेजों के पास। तो मान लीजिए छोटा मोटा यदि हिंसा कहीं हो भी रही है तो आपके पास तो सेना थी ना, यानी आपकी इच्छा शक्ति जो है जवाब दे गई। और ऐसी कितनी घटनाएं घटी अंग्रेजों का, जो आप अंग्रेजों का शासनकाल को देखिए तो एक गवर्नर जनरल थे लॉर्ड डलहौजी, उन्होंने बर्मा, पीगू, म्यांमार उसको जीत लिया। महाराजा रणजीत सिंह के बाद पंजाब के जो शासक थे, यानी अमृतसर की संधि के बाद वहां पर जो है वो पूरे पंजाब राज्य पे अधिग्रहण कर लिया। और अफगानिस्तान शाह शुजा के बाद वहां पर अंग्रेजों ने यानी काफी जो है वहां पर नुकसान हुआ, लेकिन अफगानिस्तान को भी अंग्रेजों ने कभी पनपने नहीं दिया। ये थे अंग्रेज जिसके कारण पूरा विश्व जो है उनका एक प्रकार से नतमस्तक होता था, उनकी रणनीति के कारण, उनकी स्ट्रेटजी के कारण और उनकी प्रशासनिक क्षमता के कारण। क्या ये छोटा मोटा जो मुद्दा जो यानी गृहयुद्ध जैसी, गृहयुद्ध भी नहीं, यदि छोटी मोटी जो हिंसा है ये अंग्रेजों के लिए बड़ी बात थी?
इस बात का आप जवाब देने का प्रयास करना। यह कहा गया इतिहासकारों ने कि इच्छा शक्ति की कमी, कानून किसके पास है, पुलिस किसके पास है, सेना किसके पास है। और अंग्रेजों का आप इतिहास उठा के देख लीजिए, बर्मा रंगून से लेकर, यानी यदि हम कश्मीर की बात करें, हिमाचल प्रदेश की बात करें, उत्तराखंड की बात करें, तो वहां पर डोगरा जो है, वहां से लेकर जो स्थानीय जनजाति, वो सब अंग्रेजों ने तो जीता है धीरे धीरे, इतने विरोध के बाद बावजूद। फिर इधर हम जो है लाहौर के ऊपर वाला जो अफगानिस्तान का हिस्सा देख लें, बलूच जनजातियों का, तो अंग्रेजों ने कितना विरोध, पिंडारियों की बात देखी जाए जब जो है मराठों के शासनकाल में, तो अंग्रेजों ने कितना संघर्ष किया भारत में जब इतने साल वो शासन कर पाए। लेकिन मजाल था अंग्रेजों के आगे कोई थोड़ा भी जो है अपना सर उठा के जो है यानी प्रतिरोध कर सके अपने क्षेत्र को मांगने के लिए। ये अंग्रेज इतने ताकतवर थे क्योंकि उनके पास प्रशासनिक करने की क्षमता थी, रणनीति थी। तो उनके लिए क्या ये बड़ा मुद्दा था 1947 में जो छोटा मोटा संघर्ष हो रहा था, छोटा मोटा जो है संप्रदायवाद, छोटा मोटा जो है हिंसा हो रही थी, उसको जो है सेना के माध्यम से, पुलिस के माध्यम से, ये तो बहुत आसान बात थी। जब ये बात अनेक मंचों पे कही जाती है तो इसे कहा जाता है इच्छा शक्ति का अभाव। तो किसके ऊपर जिम्मेदारी जो है आखिरकार इस विभाजन की डाली जाए, तो अंत में यह फैसला आपको करना है। मैंने तो आपके सामने कुछ बिंदु, कुछ घटनाओं को रखने का प्रयास किया, और जैसा मैंने शुरू में आपसे कहा था कि अंत में वही बात कहूंगा। यानी सरदार वल्लभ भाई पटेल कहते हैं, जब 16 अगस्त 1946 के बाद जब धीरे धीरे घटनाएं बढ़ जाती हैं, हिंसा बहुत ज्यादा जो है बढ़ने लगती है, सरदार वल्लभ भाई पटेल कहते हैं अब वो चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, लेकिन अब हम चाहते हैं कि भारत का विभाजन हो जाए और इस हिंसा से मुक्ति मिले। सरदार पटेल कहते हैं हमें कटा फटा ही सही लेकिन स्वस्थ भारत चाहिए, सड़ा गला नहीं चाहिए। महात्मा गांधी तो यह तक कह दिया था कि विभाजन मेरी लाश के ऊपर होगा। और लोगों की एक आंख में आंसू थे, एक आंख में जो है लोगों की खुशी भी थी, क्योंकि देश आजाद हो गया था। देश तो आजाद हुआ, लेकिन जो देश के दो महत्वपूर्ण हाथ थे, यानी पंजाब जिसे एक महान संस्कृति का केंद्र माना जाता है, संतों की भूमि मानी जाती है, और बंगाल जो एक राष्ट्रवाद, जो एक चेतना का महत्वपूर्ण केंद्र था, ये दोनों हिस्से कहीं ना कहीं कट चुके थे भारत से। महात्मा गांधी से कहा गया, जब 1947 में देश की आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा था, तिरंगे झंडे को 15 अगस्त 1947 के बाद लाल किले से जवाहरलाल नेहरू तिरंगे झंडे को फहरा रहे थे, तब बहुत लोगों ने कहा कि भाई देश आज़ाद हुआ है जिसमें महात्मा गांधी ने बहुत बड़ा योगदान दिया है, तो महात्मा गांधी भी तो यहाँ होने चाहिए। तो संदेशा भेजा गया कि महात्मा गांधी को भी दिल्ली के जो है इस समारोह में शामिल होना चाहिए। महात्मा गांधी उस समय नोआखोली में थे। जब उनसे ये बात कही गई कि भाई आपको इस जश्न, इस समारोह में शामिल होना चाहिए क्योंकि देश आज़ाद हो गया है, तो कहा जाता है महात्मा गांधी के आंख से आंसू गिरने लगे और वो आंसू कहीं ना कहीं एक किसी पत्ते पे जाकर गिर गए। ये संदेश था महात्मा गांधी का कि जाओ ये नेहरू को जाके दिखा देना। तो मैं आपसे सिर्फ इतनी ही बात कहना चाह रहा हूं कि यदि हम लोग इतिहास के पन्नों को उठा के देखा जाए तो इस बात का फैसला आप खुद कर सकते हो कि पूर्व मध्यकाल और मध्यकाल से ये दोनों समाज जो हैं, दोनों धर्म के लोग आपस में इन्होंने एक तहजीब लिखी। और जो आरोप लगाया जाता है किनके ऊपर कि भाई ये देवबंद, ये अहमदिया, ये जो है नदवा, और फिर उसके बाद आगे जाके जो है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जामिया, ये जो विचारधारा है, फिर इनको आपस में किससे टकराना है कि भाई आर्य समाज, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी श्रद्धानंद, ये जो है ना छद्म, ये सूडो, इस चीज को भी आपको विशेष रूप से समझना है। मूल मुद्दा क्या था वो मैंने आपको कहने का प्रयास किया कि आखिरकार शुरुआत होती है जनगणना से और फिर उसका पहला टर्निंग पॉइंट होता है 1909 का मार्ले मिंटो रिफॉर्म एक्ट। तो इतिहास के कंधों पे रख के बंदूक चलाना और कोई निर्णय पर पहुंचना, यह भी कहीं ना कहीं जो है एक प्रकार से उतना ठीक निष्कर्ष नहीं माना जाएगा। यानी इतिहास के कंधों पर रख के बंदूक चलाना, यानी वो बातें जो छद्म थी वो बनाई गई, जो बातें मूल रूप से थी नहीं, और उन बातों को सामने रखकर यदि परोस दिया जाए तो ये भी कहीं ना कहीं जो है इसका फैसला आप लोगों को करना है। तो इतनी बातें जो है मैं आपके सामने करना चाहता था। मुझे बताने के लिए तो बहुत सारी बातें हैं, यानी मैं ये भी बताना चाह रहा था आपको इससे संबंधित कि आखिरकार पंजाब का विभाजन कैसे हुआ। बड़ा ही इंटरेस्टिंग, धर्म के आधार पे पंजाब की विधानसभाओं में एमएलओ को यह कहा गया, मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र में वहां पे जो विधायक होंगे उनमें से यदि 50% ये फैसला कर देंगे कि हमको जो है पाकिस्तान चाहिए तो दे दिया जाएगा। ठीक यही बंगाल में हुआ। ये जो सिलहट वाला जो क्षेत्र था यहाँ जनमत संग्रह करा लिया गया। सिंध की जो विधानसभा थी, इस विधानसभा ने पाकिस्तान में जाने का फैसला किया। तो इस प्रकार से ये बहुत सारी बातें और भी जो है इसमें बताने की थी, लेकिन अंतिम निष्कर्ष, अंतिम फैसला ये आपको करना है कि आखिरकार इस इतिहास के पन्नों पर जो कुछ शब्द, कुछ घटनाएं मैंने आपके सामने रखी, अब आप इसका जिम्मेदार किसको मानोगे।
अंत में। ठीक है, तो मुझे लगता है पर्याप्त बातें हो चुकी हैं। बात को जो है यहीं पर हम विश्राम देते हैं, अपनी बात को यहीं जो है समाप्त करने का प्रयास करते हैं। हालांकि बातें तो बहुत सारी हैं, लेकिन फिर जो है किसी एक अन्य मुद्दे को जो है इसी से ही संबंधित लेके आएंगे। अंत में बस इतना ही कि आखिरकार अंग्रेज़ों के पास जो जिम्मेदारी थी वो रोक क्यों नहीं पाए। अंग्रेज़ों ने तो बड़े-बड़े काम करके दिखाए थे, अंग्रेज़ों ने तो बड़े-बड़े क्षेत्र जीतते गए थे, अंग्रेज़ों ने तो पंजाब, अफगानिस्तान, यानी मराठों, मैसूर, हैदराबाद, यानी कौन-कौन से क्षेत्र ऐसे थे जो अंग्रेज़ों ने नहीं जीत के बताए। क्या अंग्रेज़ों के लिए ये बड़ी बात थी? फिर भी फैसला आपके हाथों में है और इन्हीं के साथ मैं अपनी बात को विराम देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, भारत माता की जय।